Back to channel dear student. Airforce के लिए प्रैक्टिस चल रहा है, अभी से वक्त है आपके हाथ में और बिल्कुल वक्त रहते अपने इंग्लिश को इम्प्रूव करेंगे। और आज की इस वीडियो में जितने भी हम क्वेश्चंस बताएंगे आपको लास्ट में कमेंट करके बताना होगा कि सर हमारा इतना क्वेश्चन सही हुआ है। तो चलिए आज के इस वीडियो का पहला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि they cook meals, lay the table and wash up, clean the house and mend the clothes. अब आपको बताना है कि किस पार्ट में एरर है। क्वेश्चन बहुत ही खूबसूरत है, आपके सामने है। अगर कोई भी एरर नहीं है तो आप ऑप्शन नंबर डी क्लिक करेंगे, यानी कि no error in this question. इस प्रकार से आप क्लिक कर सकते हैं। चलिए थोड़ा सा डिटेल में उतरते हैं। कह रहा है कि दे कुक मील्स, वो क्या करते हैं, मील्स बनाते हैं, टेबल साफ करते हैं, कपड़े धोते हैं, wash up, wash up clean the house, घर को साफ करते हैं, एंड मेंड द क्लोथ्स। तो इसका मतलब यहाँ पर मेंड द क्लोथ्स कोई भी एरर नहीं है इन दिस क्वेश्चन, क्योंकि देखिए यहाँ पर जो दो चीज़ों को जोड़ा हुआ है एंड से, और यहाँ पर भी एंड से जोड़ा हुआ है। सेंटेंस बिल्कुल सही है, they cooks, they cook meals. अब चूंकि दे है तो यहाँ पर एस आई एस नहीं आएगा, सिंपल प्रेजेंट, तो क्वेश्चन बिल्कुल सही है, कोई भी एरर यहाँ पर नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी, जब कोई, कोई भी एरर नहीं रहेगा तो किस पर क्लिक करेंगे, ऑप्शन नंबर डी पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं स्टूडेंट। यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिखा हुआ है कि I will wait for you at the office until you will finish your work. इस प्रकार का क्वेश्चन हम कल कराए हुए थे और देखिए अभी ये चौथा सीरीज है और मैं गारंटी लेता हूँ कि जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे आपका इंग्लिश इंप्रूव होता रहेगा। इंग्लिश में या तो एरर हो, फाइंड द एरर से क्वेश्चन या फिल इन द ब्लैंक से, इस प्रकार के जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे आप उनको सही करके आएंगे एग्जाम में। तो यहाँ पर देखिए जो गलती है ना वो ऑप्शन नंबर, अ, देखिए एक चीज़ समझिए कि अनटिल जो होता है वो दो क्लास को जोड़ता है। कल ही हम बताए थे, अ, कल टिल, अ, वहाँ पर बाई या टिल का प्रयोग हमने कराया था, जो कि वहाँ पर एक ही क्लास था तक के सेंस में। किसके सेंस में? तक के सेंस में। तो चूंकि अनटिल है और यहाँ पर दो क्लास है, एक ये सेंटेंस हो गया और ये दूसरा यहाँ से सेंटेंस हो गया, दो सेंटेंस है। तो अब देखिए बात को समझिएगा, जैसे ये अनटिल आ गया तो अब अनटिल जब भी आ जाता है ना तो उस सेंटेंस में दो फ्यूचर वाले क्लास नहीं होते हैं, मतलब कि दो विल यहाँ पर देख रहे हैं, फ्यूचर वाले, दो फ्यूचर वाले सेंटेंस हो गए ना, तो एक विल यहाँ से हट जाएगा। वो कौन सा विल हटेगा? जो अनटिल के पास रहता है, तो ये वाला विल यहाँ से हटा देंगे। कहानी समझ में आ रही होगी। अब ऐसे हो जाएगा, देखिए I will wait for you at the office until you finish your work. Clear? इस प्रकार से सेंटेंस सही हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी में एरर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the gap between that, uh, he, uh, preaches and what he practices is too wide to accept by any sensible person. अब आपको बताना है कि यहाँ पर कहाँ एरर है इस क्वेश्चन में।
एक चीज़ समझिएगा, देखिए बाई एनी सेंसिबल पर्सन दिया हुआ ना, मतलब कि देखिए except by any sensible person, मतलब कोई भी चीज़ जब एक्सेप्ट की जाती है तो किसी के द्वारा वो एक्सेप्ट की जाएगी, अपने आप तो एक्सेप्ट होगी नहीं, किसी के द्वारा वो क्या किया जाएगा, एक्सेप्ट किया जाएगा। तो यहाँ पर जो एरर है डियर स्टूडेंट वो इस जगह पर है। देखिए चूँकि ये पैसिव वॉइस में है, है ना, आप देख रहे हैं यहाँ पर देखिए बाई लगाया गया है, बाई एनी सेंसिबल पर्सन, ये जो सेंटेंस लिखा हुआ है ना ये पैसिव वॉइस में है। तो आपको पता होगा ना कि पैसिव वॉइस में कुछ भी रहे या ना रहे, एक चीज़ हमेशा कॉमन रहता है, वो क्या, वी थ्री यानी वर्ब का थर्ड फॉर्म, ठीक है। तो यहाँ पर to accepted, to be accepted है ना, टू के बाद बी लगा के third form to be accepted हो जाएगा, ठीक है ना, A double C E P T E D, to be accepted by any sensible person. तो ऑप्शन नंबर सी में एरर था। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर देख लीजिए, लिखा हुआ है कि the king was embarrassed to find evidences against his own queen. भाई जो किंग यानी जो राजा था वो बहुत ही एम्बेरस हुआ, बहुत ही शर्मिंदा हुआ जब वो क्या किया, जब सबूत पाया किसके खिलाफ, अपनी क्वीन के खिलाफ, वोन रानी, अपनी ही रानी के खिलाफ जब राजा को सबूत मिले, एविडेंस मिले, तो क्या हुआ, वो एम्बेरस हुए, शर्मिंदा हो गए। तो यहाँ पर देखिए एरर बहुत ही छोटा सा है, ऑप्शन नंबर बी में है, एविडेंसेस लिखा हुआ है ना, तो इंग्लिश में कोई भी एविडेंसेस जैसा कोई भी शब्द नहीं है इंग्लिश में। इंग्लिश में जो शब्द है वो है एविडेंस, तो इसमें एस ई I S नहीं लगता है। अच्छा, कल हमने आपको जो क्वेश्चन कराया था उसमें एक एरर आया था फर्नीचर वाला, याद है आपको फर्नीचर वाला? हमने बताया था कि फर्नीचर्स नहीं होता है, कभी भी फर्नीचर में एस नहीं लगता है, फर्नीचर्स नहीं होता है, फर्नीचर होता है। उसी प्रकार से एविडेंसेस नहीं होता है, एविडेंस होता है। तो आपने देखा कल जो बच्चे क्लास किए होंगे ये वाला उनका वो इम्प्रूव हो गया। कभी भी एग्जाम में फर्नीचर्स आ जाएगा तो वो एरर पकड़ लेंगे, कभी भी एविडेंसेस आ जाएगा तो एरर पकड़ लेंगे। तो इसी तरह से चीज़ें धीरे धीरे क्या होगी, इम्प्रूव होती जाएगी आपकी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपका इंतज़ार कर रहा है। यहाँ पर क्वेश्चन बहुत ही बड़ा है, लिखा हुआ है कि while flying over India we had glimpses of the two source of her culture, the Ganges and the Himalayas. बताइए किस पार्ट में एरर है। देखिए जब भी ना बड़ा सेंटेंस आए और उसमें बोले कि फाइंड द एरर, तो आपको वो सेंटेंस देख करके घबराना नहीं है। जितना बड़ा सेंटेंस होता है उतना ही छोटा एरर होता है, और जितना ही छोटा सेंटेंस होता है उतना ही बड़ा एरर होता है। एक बात हमेशा माइंड में रख के चलिए, जनरली ऐसा ही होता है। अब देखिए इतना बड़ा सेंटेंस है ना, इसमें एरर छोटा सा यहाँ पर हर, जैसा कि मतलब आपको लगता है, है ना, जैसा कि आपको लगता है कि यहाँ पर हर में एरर होगा। ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया था और जितने बच्चे थे, मतलब मैक्सिमम बच्चे, 90% बच्चे हर में एरर करके आए थे कि वहाँ पर हर नहीं होगा, यहाँ पर देयर होगा, है ना, लेकिन देयर नहीं होगा और हिज भी नहीं होगा। बहुत से बच्चे यहाँ पर हर की जगह क्या किए थे, हिज कल्चर कर दिए थे, तो ये भी एरर था। चूँकि इस सेंटेंस में कोई भी गलती नहीं है, option number D is right here. हर ही सही रहेगा और हर ही लगेगा। क्यों? क्योंकि इंडिया क्या है, इंडिया को हम क्या कहते हैं, मदर मानते हैं ना, भारत माता। आपने सुना होगा ना, भारत माता की जय, हम लोग बोलते हैं ना भारत माता की जय, तो भारत माता है और माता क्या है, माता के लिए क्या लगेगा, मदर के लिए क्या लगेगा, हर लगेगा। सोर्स ऑफ हर कल्चर, किसके कल्चर की बात हो रही है, इंडिया के कल्चर की बात हो रही है, तो यहाँ पर हर रहेगा, हिज और देयर नहीं रहेगा। कहानी समझ में आई? तो यहाँ पर ये सेंटेंस बिल्कुल सही है, हर अपनी जगह पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, लिखा हुआ है कि they begged to him not to go yet he was determined. बताइए, they begged to him not to go yet he was determined, क्या हो जाएगा, क्या गलती है? छोटा सा सेंटेंस है और खूबसूरत सा यहाँ पर एरर भी है। आप अपनी पेन उठाइए और एक बात लिख लीजिए कि बेग के साथ, बेग के साथ टू का प्रयोग नहीं होता है, बेग के साथ टू का प्रयोग गलत है, तो सिर्फ हो जाएगा दे बेग्ड हिम। क्या हुआ, बेग का मतलब होता है भीख मांगना, बेग का मतलब क्या होता है, भीख मांगना, बेगिंग करना। तो भीख तो किसी से ही मांगेंगे ना, भीख किसी से ही मांगेंगे ना, इसलिए टू वहाँ पर नहीं लगता है भाई। जब भीख मांग रहे हैं तो किसी से ही तो मांगेंगे, मतलब सामने कोई होगा ना पर्सन, इसलिए वो अंडरस्टूड है, टू नहीं लेगा। दे बेग्ड हिम, उससे वो क्या कर रहे हैं, भीख मांग रहे हैं, बेग कर रहे हैं। क्लियर? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही था। तो आज के लिए इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, उम्मीद है कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा, ये क्वेश्चंस पसंद आए होंगे, एरर आपको समझ में आया होगा। उसके बावजूद कोई भी डाउट है, कोई भी एरर नहीं समझ में आया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। चैनल पर नहीं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप कुछ राय देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में राय दे सकते हैं, हम आपकी राय, आपके कमेंट्स पढ़ते रहते हैं, उस हिसाब से रिप्लाई करते रहते हैं और जैसी ज़रूरत होती है वैसी आपकी हम हेल्प करते रहते हैं। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में डियर स्टूडेंट, तब तक के लिए jai Hind, Vande Mataram.